Hello everyone, welcome back to Medicolozy Nursing Services. आपके अपने यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, अभी रिसेंटली आपको मैंने मध्य प्रदेश व्यापम और मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन बोर्ड भोपाल की तरफ से एक वैकेंसी आया था, उसके रिगार्डिंग मैंने आपको एक अपडेट बताया था। उसी के रिगार्डिंग का हमारा ये अपडेट रहने वाला है। फिर से इसमें कितना पोस्ट निकलने वाला है स्टाफ नर्स के लिए, एएनएम का कितना पोस्ट है, क्या-क्या आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगा गया है, कौन-कौन कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, सारी जानकारी कंप्लीट हर एक पोस्ट के रिगार्डिंग सारी जानकारी हम वीडियो के माध्यम से अभी आपके साथ कवर करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और यदि आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मध्य प्रदेश व्यापम या MPESB से रिलेटेड हर एक अपडेट आपसे डायरेक्टली आपके मोबाइल फ़ोन पे पहुंच जाए। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी टाइम डिले के हमारे अपडेट की ओर। तो जैसा आपको दिखा रहा होगा स्क्रीन पे, ये ऑफिशियली नोटिस या एडवर्टाइजमेंट रहने वाला है। कहाँ का ESSB की तरफ से देखने को मिला हुआ है। पहले इसका नाम MPPEB था, बट अभी रिसेंटली बदल के इसका ESB कर दिया गया है, ठीक है। तो इसी के रिगार्डिंग सारा अपडेट आप इसी के रिगार्डिंग आपको देखने को मिल जाएगा। जैसा आपको स्क्रीन पे दिखा रहा है, ग्रुप 5 के अंतर्गत स्टाफ नर्स महिला या एएनएम जो क-, कार्यकर्ता है या सहायक पशु चिकित्सा क्षेत्र अधिकारी व समक्ष पदों की सीधी भर्ती हो रहने वाली है, मतलब परमानेंट भर्ती के रिगार्डिंग यहाँ पे रूल बुक जारी कर दिया गया है। ऑनलाइन आवेदन जैसा मैं बता देता हूँ कि प-, 15/3/2023 से स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। आवेदन भरने का अंतिम तिथि आपका 29 तारीख तक रहने वाला है, 29 मार्च तक रहने वाला है। किसी को भी आवेदन या किसी को भी फॉर्म फिल करवाना है तो वो Medicolozy Nursing Services से संपर्क कर सकता है, हम उनका फॉर्म फिल कर देंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा नंबर भी आपको मेंशन हो जाएगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि किसका कितना पोस्ट निकला है। पहले उससे पहले बात कर लेते हैं कि यहाँ पे चार्जेस क्या रहने वाले। तो चार्जेस 500 रुपये आपको देखने को मिलेगा। ओबीसी कैंडिडेट हैं आप, या बात करें हम यूआर कैंडिडेट है तो आपको 500 रुपये चार्ज देखने को मिलेगा। एसटी कैंडिडेट है या एससी कैंडिडेट है तो आपको 250 रुपये यहाँ पे चार्ज देखने को मिलेगा, ठीक है। और आपका जो एग्ज़ाम होगा वो 17 जून को एग्ज़ाम हो जाएगा 2023 में। ये एक टेंटेटिव डेट है अकॉर्डिंग टू दिस नोटिफिकेशन, तो आपको ये चीज़ें ध्यान में रखना है, ठीक है। दो शिफ्ट में आपका एग्ज़ाम होता है हमेशा, जैसा होता है मॉर्निंग शिफ्ट और इवनिंग शिफ्ट, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि किस में कितना पोस्ट आपको देखने को मिलेगा और किस में कितना पोस्ट देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले बात करेंगे हम नर्सिंग का कि नर्सिंग में क्या-क्या पोस्ट है। तो इसमें ये जो रूल बुक्स है आपको ये Medicolozy Nursing Services के आपको WhatsApp group पे भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है।
WhatsApp group के में देखने को मिल जाएगा, ठीक है। इसमें क्या क्या पूछा जाएगा, यदि बात कर लें हम सब ग्रुप फाइव के, तो सामान्य ज्ञान पूछा जाएगा, सामान्य हिंदी आपसे पूछा जाएगा या सामान्य अंग्रेजी पूछा जाएगा, जिसमें वो पच्चीस नंबर का जो अंक होता है वो आपसे पूछा जाएगा, ठीक है। बाकी जो अंक पिचहत्तर नंबर का है वो यदि आप नर्सिंग किए हैं तो आपका बीएससी नर्सिंग या जीएनएम नर्सिंग से पूछा जाएगा। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग ये चीज़ें यहाँ पे देखने को मिली है, ठीक है। और क्या क्या इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें, तो इसमें आपकी एज जो क्राइटेरिया है वो आप अट्ठारह से लेके तो पैंतीस साल तक या आप अट्ठारह से लेके तो चालीस साल तक की एज तक इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं। सभी के लिए वैकेंसी रहने वाला है, चाहे आप फार्मासिस्ट हो, चाहे आप एनएम हो, चाहे आप बीएससी नर्सिंग किए हैं, चाहे आप लेग लेग टेक्नीशियन है, रेडियोग्राफर है, ओटी टेक्नीशियन है, सबके लिए वैकेंसी यहाँ पे रहने वाला है। तो बहुत ही अच्छा यहाँ पे ये एक वैकेंसी निकल के आया हुआ है। और इस बार जो वैकेंसी निकला है उसमें आपको सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी देखने को मिलेगा स्टूडेंट्स, जैसा हम वैकेंसी टेबल की ओर आ गए हैं, आप देख पा रहे होंगे सीधा वैकेंसी, ठीक है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले स्टाफ नर्स का वैकेंसी में कितना पोस्ट है, तो पद कोड आपको जीरो वन जीरो नाइन और थ्री एट देख के रखा, ठीक है। सीधी भर्ती है, मतलब परमानेंट वैकेंसी रहने वाला है। इसमें एक सौ इकतीस पोस्ट देख के रखा है, ठीक है। अभी यहाँ पे मेंशन नहीं हुआ है कि मेल या फीमेल है, बट एक सौ इकतीस पोस्ट देख के रखा है। नीचे हम डिस्क्रिप्शन में पढ़ेंगे तो तब आपको मैं बता दूंगा, ठीक है। भाई बात कर लेते हैं एनएम का, मिडवाइफरी मल्टीपर्पज़ वर्कर और फीमेल हेल्थ वर्कर के लिए पोस्ट निकला हुआ है इस बार, ठीक है, बारह सौ नब्बे, ठीक है, बारह सौ नब्बे पोस्ट है। तो ये एक बहुत बड़ा अमाउंट यहाँ पे इनके लिए निकला हुआ है। सीधी भर्ती से बारह सौ नब्बे पोस्ट इसमें निकला है और सीधी बैकलॉग भर्ती से इसका छब्बीस सौ बारह पोस्ट मतलब एनएम का देखने को मिलेगा, जैसा आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, ठीक है। छब्बीस सौ बारह पोस्ट आपका एनएम को देखने को मिलेगा और एमपीडब्ल्यू का भी पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। फार्मासिस्ट का आपका पोस्ट के बात कर लो तो टोटल पोस्ट फार्मासिस्ट का कितना है, तो पाँच सौ चौवन टोटल पोस्ट फार्मासिस्ट का है, ठीक है। बात करें लैब टेक्नीशियन, ओटी टेक्नीशियन और लैब असिस्टेंट का पोस्ट कितना देखने को मिलेगा आपको, तो तीन सौ तिरसठ पोस्ट इनका देखने को मिल रहा है। रेडियोग्राफर हुए आपके, dark room assistant, radiographer, technician, इनका पोस्ट आपको एक सौ चौहत्तर पोस्ट आपको देखने को मिल रहा है। इस बार लैब टेक्नीशियन के रिगार्डिंग ज़्यादा वैकेंसी इसमें देखने को मिल रहा है। ओटी टेक्नीशियन का आपको चार पोस्ट देखने को मिलेगा। टीबी चेस्ट हेल्थ विजिटर का चार पोस्ट है, ठीक है। ऑप्थेल्मिक और किसका पोस्ट, नेत्र जो सहायक होते हैं उनका पोस्ट दस देखने को मिलेगा, ठीक है। ईसीजी टेक्नीशियन है तो पोस्ट कोड आप देख पा रहे होंगे और नो पोस्ट इसका देखने को मिलेगा। सहायक पशु चिकित्सा अधिकारी जो होते हैं वेटनरी वाले, उनका सात सौ सैंतालीस पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। और क्या करें, ऑर्थोपेडिक टेक्नीशियन का पोस्ट भी है, स्पीच थेरेपिस्ट का पोस्ट भी है, रेडियोग्राफर का भी पोस्ट है, डायलिसिस का पोस्ट है। तो ऐसे टोटल यदि पोस्ट का बात कर ले तो टोटल चार हज़ार सात सौ नाइन्टी टू पोस्ट यहाँ पे रिलीज़ होगा, ठीक है। तो बहुत बड़ा वैकेंसी यहाँ पे मध्य प्रदेश की तरफ से निकल के आया हुआ है। अब बात कर लेते हैं हम स्टाफ नर्स का सीधी भर्ती के रिगार्डिंग क्या क्या रहने वाला है। अकॉर्डिंग टू कैटेगरी सबसे पहले बात कर लेते हैं कि यहाँ पे जो देखने को मिलेगा, आपको सीधी भर्ती देखने को मिलेगा। अन अनरिजर्व कैटेगरी के लिए जीरो पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए तेरह पोस्ट है, ठीक है, अनुसूचित जाति के लिए बारह पोस्ट है, ठीक है, अनुसूचित जनजाति के लिए आपका छः पोस्ट है, आप लोग के लिए फोर्टी सिक्स पोस्ट यहाँ पे रखा है। Total seventy seven post staff nurse के लिए यहाँ पे दे के रखा है, ठीक है। मिडवाइफरी का आप देख पा रहे हो कि जैसा लिखा है, तो ये टेबल आप अच्छे से रीड आउट कर लीजिएगा, बहुत बड़ा टेबल है, सभी के रिगार्डिंग जो पोस्ट कोड निकला है उसमें अलग अलग है, ठीक है। स्टाफ नर्स का ये होगा और स्टाफ नर्स को अलग अलग कोड्स में यहाँ पे डिवाइडेड करके रखा है। तो स्टाफ नर्स आप सेकंड वाले जो पोस्ट नाइन है उसमें क्या है, उसमें पंद्रह पोस्ट आपका जनरल कैटेगरी का भी है, ईडब्ल्यूएस का छः है, एससी कैटेगरी का आठ पोस्ट है, अनुसूचित एसटी कैटेगरी का नौ पोस्ट है, और ऐसे करके इसमें फिफ्टी टू पोस्ट आपका इसका देखने को मिल जाएगा। और स्टाफ नर्स का एक और भी पोस्ट यहाँ पे मेंशन किया गया था, तो उसमें कितना देखने को मिलेगा आपको, तो मेल स्टाफ नर्स, ठीक है, जेल मुख्यालय में मेल स्टाफ नर्स का मैं बता देता हूँ, ये सारा फीमेल स्टाफ नर्स का देखने को मिला था, इसमें एक जनरल का है, ठीक है, और एक आपका एस टी या एस टी कैटेगरी का देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो मेल के रिगार्डिंग इसमें बहुत कम पोस्ट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये था रिगार्डिंग। अब बात कर लेते हैं कि आपसे क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स है या क्या-क्या आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन यहाँ पे मांगा गया है, तो उसके बारे में भी हम डिटेल में बात कर लेते हैं। जैसा मैं बता रहा हूँ कि एएनएम के लिए भी सेम क्राइटेरिया यहाँ पे रहने वाला है, अलग-अलग पोस्ट है। जब आप फॉर्म फिलअप करते हैं तो आपको बहुत सोच समझ के फॉर्म को फिलअप करवाना है, ठीक है। इसीलिए बोलते हैं कि आपका जो भी फॉर्म है आप Medicolozy Nursing से फॉर्म फिलअप करवाइए, तो आपको आगे भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं, नहीं फेस करना पड़ेगा। जितना भी पोस्ट होता है वो सारा ही पोस्ट यहाँ पे है ना कवर कर दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं हम संचालनालय की जो स्टाफ नर्स की पोस्ट है, टोटल 77 पोस्ट है। तो इसमें जो ओपन कैटेगरी है, ओपन कैटेगरी में मतलब है कि आपका मेल और फीमेल दोनों इस वैकेंसी को यूज़ कर सकते हैं, जिसमें मेल के लिए 47 पोस्ट रहने वाला है, ओबीसी में 26 पोस्ट है, अनुसूचित जाति में मेल के लिए 4 पोस्ट है, अनु और एससी कैटेगरी में 8 पोस्ट है मेल के लिए, और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 9 पोस्ट है। वही बात कर लेते हैं फीमेल कैटेगरी का, तो 2 पोस्ट उनको ईडब्ल्यूएस में है और ओबीसी कैटेगरी में 11 पोस्ट है, ऐसे देखने को मिलेगा, और अनुसूचित जाति में 1 पोस्ट है, तो ऐसे करके 16 पोस्ट इनका रहने वाला है। भाई ओपन में आपको 47 पोस्ट देखने को मिलेगा और फीमेल का भी कम पोस्ट यहाँ पे दे के रखा है। संविदा कर्मी के लिए भी यहाँ पे पोस्ट निकाला गया है, संविदा कर्मी के लिए भी 1 2 7 करके ऐसे पोस्ट निकाला गया है। टोटल 77 पोस्ट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। भाई बात कर लेते हैं कि आपका सैलरी पैकेज जैसा लेवल 7 होता है, ठीक है। सबसे मेन इंपॉर्टेंट इसमें क्या है, मध्य प्रदेश आपका जो ट्वेल्थ है वो जीव विज्ञान से होना चाहिए, मतलब आपका फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होना चाहिए। देन उसके बाद बात कर ले आपका तीन वर्ष का जनरल मिडवाइफरी नर्सिंग से मान्यता प्राप्त होना चाहिए। आपके पास बीएससी नर्सिंग होगा तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे और जीएनएम कैंडिडेट है तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं पोस्ट कोड टू का। सीधी भर्ती है मिडवाइफरी का, चौंतीस पोस्ट यहाँ पे दे के रखा हुआ रखा हुआ है, ठीक है। इसमें भी आपसे क्या मांगा है, ठीक है, इसमें भी आपसे आपका जीव विज्ञान आपके पास होना चाहिए ट्वेल्थ में, ठीक है। किसी भी संस्था से मिडवाइफरी में एक वर्ष का अनुभव आपके पास होना चाहिए। जो आप एनएम वाले जो लोग होते हैं वो डिप्लोमा करते हैं वो आपके पास होना ही चाहिए, ठीक है। या एक वर्ष से यह पाठ्यक्रम होना चाहिए पूर्व अथवा वर्तमान में जारी किसी भी संस्था से मिडवाइफरी में दो वर्ष का पाठ्यक्रम प्रमाण पत्र आपके पास मांगा गया, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या मांगा गया है, प्रमाण पत्र मांगा है, मतलब आपका एक्सपीरियंस भी यहाँ पे उन्होंने मांगा गया है, ठीक है। और मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिलिंग में पंजीयन भी आपका होना चाहिए। तो ये था एनएम वालों के लिए। फार्मासिस्ट वालों के लिए भी सेम क्राइटेरिया यहाँ पे रखा गया है कि कितना पोस्ट ए, ए, देखने को मिला है, तो ये आप टेबल अच्छे से रीड आउट कर लीजिएगा। Before exam examination form fill करने से पहले हर एक पोस्ट कोड का अच्छे से ध्यान रखिएगा, तभी आप इस वैकेंसी का अच्छी तरीके से लाभ ले पाएंगे, नहीं तो अदरवाइज़ किसी पोस्ट में आप क्या करेंगे, नहीं ले पाएंगे, ठीक है। पोस्ट के रिगार्डिंग तो बहुत बड़ा अपडेट है दोस्तों, तो मैं इसमें मोस्टली जितने भी पोस्ट हो रहे हैं वो सभी का डिटेल में बता देता हूँ, ठीक है। और किस किस का यहाँ पे देखने को मिलेगा, तो अभी सबसे पहले हम किसका देख लेते हैं, स्टाफ नर्स का। तो स्टाफ नर्स के जो 52 पद है, ठीक है, अकार्यकालीन में देखने को मिलेगा। इसमें पोस्ट कोड नाइन, जैसा मैंने अभी आपको बताया था, ठीक है। बीएससी नर्सिंग होना चाहिए अथवा जनरल नर्सिंग आपके पास होना चाहिए, नर्सिंग काउंसलिंग में आपका पंजीयन होना चाहिए, ठीक है। इसमें क्या क्या देके रखा है, तो इसमें चौ चौबीस पोस्ट टोटल दे के रखा है, ठीक है। महिलाओं के लिए कितना दे के रखा है, ग्यारह पोस्ट दे के रखा है, ठीक है। तो ओपन कैटेगरी, एससी कैटेगरी में चार पोस्ट ऐसे करके यहाँ पे पोस्ट मेंशन किया गया है, ठीक है। सीधी भर्ती है, मतलब कि कंप्लीट तरीके से वैकेंसी रहने वाला है। तो आई होप आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा कि किस टाइप से आपके कौन सी भर्ती किस काम की रहने वाली है, ठीक है। वैसे तो हर एक भर्ती का बहुत बड़ा यहाँ पे विज्ञापन दे के रखा हुआ है, किस टाइप का विज्ञापन है सब अलग अलग है। डार्क रूम हुआ आपका, लैब टेक्नीशियन हुआ, बट ज़्यादातर जो फोकस था हमारा, हमने स्टाफ नर्स की वैकेंसी के रिगार्डिंग सारा ही यहाँ पे कर दिया, ठीक है। इसमें आप मेल और फीमेल कैंडिडेट दोनों ही अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। ऐसा नहीं होगा एनएम कैंडिडेट के लिए आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे, चाहे आपने बीएससी किया होगा चाहे जीएनएम किया होगा। तो ये ध्यान रखना है, जब भी फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो ऐसी गलती मत करना, नहीं तो फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है, ठीक है। इसलिए बार बार बोल रहे हैं कि आप अपना फॉर्म भी जब फिलअप करवाएं तो हो सकता है तो आप Medicolozy Nursing Services से करवा लेंगे तो आपको काफ़ी बेनिफिट्स देखने को मिल जाएंगे। फॉर्म रिजेक्ट होने के भी चांसेस बहुत कम हमारे पास होते हैं, ठीक है।
तो ये था वैकेंसी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन अब यहाँ पे आ गया है। अब आपको क्या करना है, ज़्यादा पोस्ट नहीं है, सबसे ज़्यादा पोस्ट इसमें आपको एएनएम को देखने को मिला है। उसके बाद आपका स्टाफ नर्स का पोस्ट है, मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट्स के लिए है। सबसे जो क्राइटेरिया मांगा है आपको ट्वेल्थ में बायोलॉजी होना चाहिए, जो सभी को डाउट्स होते हैं, ठीक है। तो ये था वैकेंसी के रिगार्डिंग ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको देखने को मिला है। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इसके रिगार्डिंग जितने भी पोस्ट है वो हर एक पोस्ट के रिगार्डिंग मैं आपको बाद में हर एक अपडेट्स देता रहूँगा कि किस पोस्ट में कितना क्या है, क्योंकि अभी वैकेंसी का आ, इसको फॉर्म फिलअप करने में भी टाइम लगेगा। तो जब तक आप अपना स्टडी कंटिन्यू बनाए रखिएगा और अच्छे से स्टडी करिएगा। ज़्यादा पोस्ट नहीं है स्टाफ नर्स का, खासकर ज़्यादा पोस्ट यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है, ठीक है। तो MPPEB और Madhya Pradesh vyapam और ग्रुप फाइव के रिगार्डिंग हर एक अपडेट्स पाने के लिए आप Medicolozy Nursing Services के यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही हर एक अपडेट आपसे मिस ना हो और टाइम रहते ही हर एक अपडेट आपको पहुंच जाए, ठीक है। मिलते हैं साथियों एक न्यू अपडेट्स के साथ। हर एक वैकेंसी का हर एक टेबल का मैं बाद में आपको डिस्क्रिप्शन बता दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं एक न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। जब तक आप बने रहिएगा Medicolozy Nursing Services के यूट्यूब चैनल पे। MPPEB के जितने भी एग्ज़ाम पेपर है वो सारे ही Medicolozy Nursing Service को फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहे हैं और जितना भी क्लासेस कंडक्ट करवाया है हमारे यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट के रूप में MP Vyapam Group 5 के, के नाम से एक लिस्ट मिल जाएगा, वहाँ पे आपको सारा ही क्लासेस देखने को मिल जाएगा। तो अभी से आप अपना क्लासेस देखना भी स्टार्ट कर दीजिएगा, ठीक है साथियों। मिलते हैं एक न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। जब तक आप बने रहिएगा Medicolozy Nursing Services के यूट्यूब चैनल पे। और ये पीडीएफ किसी को वहाँ नहीं मिल पा रहा है तो हमारे WhatsApp group पे आपको देखने को मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so much.